दोस्तों हमारी आज की वेब सीरीज ऐसे मैजिकल हाउस की है जिसमें बहुत सारी मैजिकल कीज हैं और उन चावियों की मदद से आप जो चाहें वो कर सकते हैं एपिसोड की सुबात में हमें सुनसान रास्तों पर एक आदमी को रिखाया जाता है वो अपने घर का लॉक खोनली ही वाला है कि उसे एक कॉल आता है वो अंदर जाता है और फोन पर कहता है मुझे पता है मुझे क्या करना है और वो कुछ फोटोस को टेवल पर लगता है और चावी निकालता है। और उस चावी को अपने सीने में गड़ा देता है। और देखते ही देखते ये आद்मी जनने लगता है। और साथ ही उसका पूरा घर भी जल जाता है। अब हमें तीन मन्त बात का समय दिखा जाता है। जिहां एक अवरत जिसका नाम Neena Lock है, इस अंजारी शहर में एक लड़का बोडी को अपना टॉय दिखाता है, इस लड़के का नाम रूफस है, तब ही रूफस की मौम उसे आवाज देती है, और वो यहां से चला जाता है, यह सब आइस्क्रीम खाते हैं, पर यह लेडी जिसका नाम नीना है, वो अपना कार्ट दे की हाउस, मतलब इस घर का नाम की हाउस है, इस आदमी का नाम डंकन है, और यह सबसे कहता है, यह तुम सबका उस्का पुस्टैरी गpsilon है, डंकन सबको पूरा घर दिखाता है, उनका घर अंदर से काफी बढ़ा है, डंकन किंजी के पास आकर उसे बात कर रहा है, और उसके बनाई विए स्केचिस देख रहा है तब किंजी विंडो से देखती है कि इसका भाई टाइलर पहीं जा रहा है टाइलर यहां घर से दूर सिग्रेट पीने आया है पर तभी उसकी बहन किंजी भी यहीं आ जाती है और उसे कहती है कि अगर डैड यहां होते तो तुम यह कभी नहीं करते अब वही रोग कुछ बात हैं और उसके डैड की आपस में नहीं बनती थी किंजी कहती है कि मुझे यकीन नहीं हो रहा कि वो आइसरिम कैफे वा लडगा हमें जानता है इस पर ताइलर कहता है कि इसकी अज़द डाल लो कल स्कूल में यहीं होगा और और आब वो उसे याद आता है कि जब वो अपने प्राने घर पे थी, तब ही वहाँ टाइलर का फ्रेंड सैम आता है, मीना कहती है कि टाइलर होकी खिन लगया है, और सैम कहता है मुझे मिश्टर लॉक से मिलना है, असर में टाइलर के फादर टीचर जहां सैम और टाइलर पर थे, मिश्ट टाइलर आता है पर दर्वाजा अंदर से बंद है, मिश्टर लॉक सैम से गन चीनने जाते हैं, और सैम गन चला देता है और मिश्टर लॉक कोली लग जाती है, और सैम यहां से भाग जाता है, कहानी फिप प्रेजेंड में आती है, यहां बोडी घर के बाहर भूम रहा है, तब ही उसे वहाँ एक कुवा दिखाई देता है और उस गेट पर साला लगा हुँए, बोडी छोटा है यह स्लीवाए गेट के पार्ड चला जाता है, और कुवे की फोटो खिसता है, और फोटो कुवे में ही गर जाती है, बोडी जाने लगता है, तब ही उसे कुछ जिये फोटो वहीं पर रखी है यह बोरी अंदर देखता है तब कुए के अंदर से कोई उसका नाम पकारता है। किज़ी बोडी से कहती है कि तुमने अपनी इको को सुना होगा। इस पर बोरी कहता है कि वह भी यही कह रही थी कि मैं तुमारी इको हूँ। उसकी मौम उसे समझाती है पर बोडी कहता है कि वहाँ सचमच में एक लड़ी थी पर कोई भी उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता। सुबह होती है और नीना सब को नास्ता देती है तबी डंकन वहाँ आता है और कहता है कि उसे आज बाहर जाना है वह नीना को पुरे घर की चाबिया दे देता है और टाइलर और किंजी अब स्कूल चले आते हैं और डंकन घर के बाहर आकर कहता है बाई बाई की हाउस पर ऐसा चुपा रहा है, यहाँ Kinsey और Tyler कूल आ जाते हैं, Kinsey स्कूल में लंच कर रही होती है, तब ही वहाँ स्कॉट आ जाता है वो भी स्कूल में पढ़ता है, उन दोनों की दोस्तियों जाती है, पर स्कॉट कहता है कि शाम को हम सब दोस्त मिलकर पार्टी कर रहे हैं और वो Kinsey को भी आने के लिए बोलता है और वो से एड्रेस मैसिज कर देता है, पर Kinsey मना कर देती है, और अब वो वहाँ से चला जाता है, वहीं दूसी तरफ टाइलर होकी की प्रेक्टिस कर रहा है, तब ही वहाँ दो लड़के जावी और ब्रिंकर आते, और उससे कहते हैं कि वो अच्छा खेलता है, और अगर वो चाहे तो हमारी टीम्स खेल सकता है, और यह कहते है कि तुम्हारे साथ जो भी ट्रेजटी हुई है वो यहाँ सब को पता है, अब इस फैमिली के साथ ऐसा क्या हुआ है, जो पुरा शेहर जानता है यह हम आगे देखेंगे, जहां बोडी की मॉम मार्केट जा रही है, बोडी को भी चलने को कहती है, और वह मना कर देता है बोडी अपने टॉइस के साथ खेल रहा है, तभी उसे पीछे से कुछ आवाज आती है, फिर कुए के पास जाकर आवाज लगाता है, तभी वहाँ से एक आवाज आती है, और कहती है, मैं तुम्हारी एको हूँ बोडी, वहाँ कुए के अंदर भी लड़की है, बोडी से कहती है, कि वो की आपस में बाते ही करती है, और तुमें ध्यान से सुना होगा, वो की फसफसाती है, और कुछ खास लोगों को ही उनकी अवाज सुनाई देती है, तब ही बोडी की बहन Kinzhi, उसे भाज लगाती है, और वो चला जाता है, वो स्कुर से आ चुकी है, और बोडी से अंदर र पुरिए कर देगी, अब वो स्की को दर्वाजी पे लगाता है, और जैसे यह दर्वाजा खोलता है, वै उसी आईस्क्रीम सोप में पहुच जाता है, जो स्कॉट का है, पूछता है, तुम तो किन्जी के भाई हो, क्या किन्जी भी हाँ आई है, और बोडी को कुछ भी समझर कि यह कैसे कहता है टो थीख हो धिया फोल राता है ए जादू ही टोड़ दिया और भे दर्वाज़ा कोने सकते है इसके बात नहीं likewise अब उसके हमें ऐसी होजाहसे मिली है इसके की से यहां किन्जी को लगता है कि जूट बोल रहा है और से परिशान कर रहा है इसलिए वह उसे रूम से बहाँ निकाल देती है अब किन्जी और उसकी मौम मिस्टर लॉक की फोटो देख रहे हैं तब ही किन्जी पूसती है कि हम यहां क्यूं आए हैं कि डैट कभी नहीं चाहती की हम इस घर पर आए और यहां बोडी को फिर कीज के फोसाने के वाज आती है वैसिंग में हाट डालता है जहां उसे एक और की मिलती है पर दौड कर विय के पास जाता है curt बोडी कहता है मुझे सिर्फ एनिवेर की मिली है पर वो सिर्फ मेरे ले चली pragा कर नहीं गई इस पर पोडी क्या तुमने कभी एफिल टावाल का दर्माजा देखा है नहीं पर लड़की कहती है इसनों फुमने कभी तर्माजा को देखा है पूसरी रेटी के पास लिए बोड़की पूसकी कम करसे करसे का लाइन लगा हुआ है और पूछता है कि ये की क्या काम करती है वो लड़की बताती है कि ये की तुम्हें मरे हुए लोगों के पास ली जा सकती है और उनसे मिलवा सकती है यहां टाइलर अपनी दोस्तों के साथ पाटीम आया है और किंजी भी स्कॉर्ट के यहां आई हुई है इसकौर्ट यहां उसे अपने फ्रेंड से मिलवाता है, यहां यह लोग एक प्ले देख रहे हैं, तभी किंजी को कुछ प्रानी यादी आयन लगती है, और वो वहां सटका चली आती है, वाकेले रास्ते में आ रही है, तभी रास्ते में उसे उसका भाई टाइलर मिल जाता है और वो कार्व में बैठकर उसके साथ घहर आजाती है, यहां बोडी के को तरवाजे पर लगाता है, और कहता है कि मैं अपने डैट से मिलना चाहता हूं, तभी उसे आइने में उसका ही अक्स नजर आने लगता है, और वो अक्स उसे अंदर बुलाने लगता है, और नीना ज आ जाता है, और उस एको को सब कुछ बढ़ा देता है, और उसे अपनी मौम को बचाने के लिए हेल्प मांगता है, तभी वह लड़की सामने आ जाती है, और बोडी से कहती है, कि अगर वह अपनी मा को बचाना चाहता है, तो वह उसे एनिवेर की लाकर दे, और बोडी वो क कि उसे दे देता है। वो लड़की कहती है कि TUMHARI मॉम मन की कैद میں फ़लगी है। और वहाँ से निकलना बहुत मुश्किल है। और वो उस एक की से एक दर्वाजा खोलती है। और वहाँ से कहीं चली आती है। और वो ये सब देखकर हैरान हो जाते हैं उन्हें खुद पर विश्वास ही नहीं होता तब ही उसकी मॉम की आवाज आती है टाइलर रस्षी बांद कर अंदर जाएं लगता है उसे वहां बहुत सारी हट्टिया दिखाई देती है टाइलर तो उसकी मॉम की आवाज तो आती है पर हर जायर रिफ्लेक्शन ही होता है और जैसे ही वो किसी कांच को छूता है उसको टूड़ आता है तब ही वो दोनों आखे बंद करके सिर्फ आवाज पर कॉंस्टेट करते हैं और टाइलर को उसकी मॉम मिल जाती है जहां किंजी और बोडी उन्हें बाहर खींच लेते हैं और वो दोनों सुरक्षित बाहर आ जाते हैं और बोडी त्वंद की निकाल देता है बोडी बताता है कि यह घर जादूई की से भरा हुआ है पर तभी नीना एकदम नौर्मल हो जाती है जैसे कुछ हुआ ही ना हो उसे कुछ भी याद नहीं होता कि अभी क्या हुआ है वो तीनों अपनी मॉम से कहते हैं कि आप आईने के अंदर चली गई थी और उसमें फज़ गई थी तो यहां वही कुएवाई लड़की होती है वो सेम को हाई कहती है और यह एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है तो दोस्तों क्या है यह की हाउस और ऐसी कौन-कौन से कीज यहां छुपी हुई है जानने के लिए हमसे जुड़े आईए मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में